हेलो दोस्तों आज हम बात करेंगे संराइजर्स हैदरबाद ने IPL 2024 के लिए अपने नए कप्तान का ऐलान कर दिया है तीम ने पैट कमिंस को अपना नया कप्तान चुना है S.R.H. ने इस आस्ट्रेलिया आई तेज गेंदवाज को मोटी रकम खर्चकर नीलामी में खरीदा था IPL 2023 में संराइजर्स हैदरबाद की कमान एडम माकरम के हाथ में थी 2024 में IPL में एटम माकरम के स्थान पर आस्ट्रेलिया के कप्तान पेट कमेंट को संराइजर्स हैदरबाद का कप्तान बनाया गया है इंडियन प्रीमियल लीग, IPL, फ्रिंचाइजी संराइजर्स हैदरबाद ने सोमवार 4 मार्च को आगामी IPL 2024 के लिए अपने नए कप्तान का एलान कर दिया है टीम ने आस्ट्रेलिया आई तेज गेंदबाज पैट कमिन्स को अपना नया कप्तान चुना है पैट कमिन्स कप्तानी के मामले में एडन मार्करम को रिप्लेस करेंगे जिम्होंने पिछले सीजन SRH की कमान संभाली थी उनकी अगुवाई में हैदरबाद का पफोर्मेंस बहत खराब रहा था टीम 14 में से 10 मैच हार कर पॉइंट स्टेबल में सबसे नीचे दसवे पायदान पर रही थी टीम का पफोर्मेंस सुधारने के लिए हैदरबाद टीम मैनेजमेंट ने ये फैसला लिया है पैट कमिन्स पर सन्राइजर्स हैदरबाद ने नीलामी में मोटा पैसा खर्च किया था इस ऑस्ट्रेलिया एटेज गेंद बाज को SRH ने 20.50 करोर रुपे में अपनी टीम में शामिल किया था ऐसे में उनका कप्तान बनना स्वभाविक था पैट कमिन्स के लिए क्रिकेट की दुनिया में पिछले 9 महीने बेमिसाल रहे हैं उनकी अगुवाई में आस्ट्रेलिया ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियन्शिप का खिताब जीता था वही टीम एशेज रिटेन करने में भी काम्याब रही थी इसके अलावा आस्ट्रेलिया 2023 में भारत में हुए वर्ल्ड कप को भी जीतने में सफल रही थी दोस्तों IPL से जुड़ी खबर पानी के लिए आप ब्रीम 11 क्रिकेट को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें धन्यवाद